नमस्कार, मैं शिल्पा आप सबका स्वागत करती हूँ NCERT के live फोन इन कार्यक्रम में। क्या आपने कभी सोचा है पढ़ना क्या है? अगर हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में देखा जाए तो पढ़े बिना किसी भी विषय को समझना या जानना हमारे लिए असंभव हो जाता है। और साथ ही स्कूली शिक्षा में पढ़ने का क्या महत्व है, आज हम जानेंगे डॉक्टर ushasharma से, जो कि NCERT के प्रारंभिक शिक्षा विभाग में प्रोफेसर के पद पे कार्यरत हैं। आपका स्वागत है मैम।
धन्यवाद।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पढ़ना क्या है।
दरअसल जब हम पढ़ना के बारे में और विचार करते हैं तो ये समझ में आता है कि पढ़ना है समझना।
जी।
समझ के बिना पढ़ना अपने आप में कुछ मायने रखता नहीं है। हालांकि पढ़ना को लेकर अलग अलग तरह की अवधारणाएं व्याप्त हैं पूरे शिक्षा जगत में, और तो लगता है कि एक नजरिया ये है पढ़ने को लेकर कि पढ़ने का संबंध केवल अक्षरों के ज्ञान से है या लिपि चिन्हों की पहचान से है।
जी। हम्म हम्म।
दरअसल ऐसा नहीं है। पढ़ना है समझना, यानी कि पढ़ना तब सार्थक है, पढ़ना पढ़ना तब कहलाएगा जब उसमें समझ, उसमें अर्थ शामिल होगा।
जी।
तो दरअसल पढ़ना की जब और गहराई से बात करते हैं और स्कूलों को देखते हैं तो स्कूलों में जिस तरह से वर्णमाला रटाई जाती है या वर्णमाला का अभ्यास कराया जाता है, वह पढ़ना की पूरा जो उसका स्वरूप है, उसकी जो प्रकृति है, उसको खारिज करता है।
जी।
तो पढ़ना समझना के संदर्भ में आता है।
ठीक है। आ, मैम, आपके इस टॉपिक से चुने हुए काफ़ी सारे प्रश्न हमें प्राप्त हुए हैं हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से।
जी।
एक प्रश्न यहाँ पर लेना चाहूँगी, किशोर चावला जी का प्रश्न है, पढ़ना सीखने की विधि के बारे में बताएं।
हम्म तो जब हम पढ़ना सीखना के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले हमारा ध्यान जाता है कि हमारे आसपास जो भी चीज़ें मौजूद हैं जिनसे हम अपना कोई एक अर्थ ले सकते हैं, उसे देखें, उसे समझें, उसके बारे में बात करें।
जी। जी।
और दूसरी बात ये आती है कि मान लीजिए कि बहुत छोटे बच्चे हैं और अभी वे स्कूल जाना उन्होंने शुरू नहीं किया है, तो भी वे पढ़ते हैं।
जी। हम्म
दरअसल पढ़ना तब शुरू हो जाता है जब हम चित्रों को और अपने आसपास की दुनिया को देखना और देखकर उसे समझना शुरू करते हैं, तो पढ़ना की प्रक्रिया तब प्रारंभ हो जाती है।
हम्म। जी।
तो हम ऐसा करते हैं कि आइए हम एक उदाहरण लेते हैं अपनी स्क्रीन पर और हम देखते हैं कि पढ़ना क्या है।
हम्म। जी।
उदाहरण के लिए ये हमारे पास कुछ लिखा हुआ है, टेक्स्ट आप देख सकते हैं स्क्रीन पर।
जी।
सकरनी वूल ओनो पार्य थेचा ओन, इसे आप भी पढ़ पा रहे होंगे और हमारे दर्शक भी पढ़ पा रहे होंगे। सकरनी वूल ओनो पार थेचा ओन। अगर पढ़ना केवल वर्ण पहचान तक सीमित रहता तो सभी इसे पढ़ लेते, लेकिन इससे क्या कोई अर्थ आप पहचान पाए?
जी। नहीं।
नहीं। तो इसका अर्थ है कि पढ़ने की प्रक्रिया में लिपि चिन्हों की पहचान महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि उससे क्या अर्थ निकल रहा है यह महत्वपूर्ण है। इसी तरह से हम स्क्रीन पर दूसरा वाक्य देखते हैं। हमारे पास दूसरा वाक्य है अविक उड़ान बन सेने।
अविक उरान बन सेने। अब इसमें अविक आप समझ सकते हैं, बन सेने उरान ये भी सब समझ सकते हैं, लेकिन तब भी आप किसी एक अर्थ तक नहीं पहुंच पाएंगे।
हम्म।
पहले वाक्य में और दूसरे वाक्य में फर्क ये है कि पहला वाक्य बिल्कुल निरर्थक है, उसका कोई अर्थ नहीं है, लेकिन अविक उरान बन सेने का अपना एक अर्थ है।
जी। हम्म।
लेकिन जो जो व्यक्ति कोरकू भाषा से परिचित नहीं है वे अविक उरान बन सेने का अर्थ नहीं जान पाएंगे।
जी।
इसका मतलब आप जिस भाषा में पढ़ रहे हैं उस भाषा की समझ भी आपको होनी चाहिए।
हम्म।
तो अगर आप हिंदी भाषी हैं तो हिंदी भाषा की समझ हो, और अगर आप कोरकू भाषी हैं, यानी कि जो महाराष्ट्र की जो एक जनजाति आदिवासी भाषा है कोरकू, अगर आप उससे परिचित हैं तभी आप इस वाक्य का अर्थ समझ पाएंगे।
हम्म। जी।
जो कोरकू भाषा नहीं जानते हैं उनके लिए तो ये एक निरर्थक वाक्य है, लेकिन कोरकू भाषी के लिए ये एक सार्थक वाक्य है।
हम्म।
हालांकि आप और हम फिर से अविक उरान बन सेने हम सिर्फ लिपि के हिसाब से पढ़ रहे हैं, लेकिन तब भी हमारे लिए कोई अर्थ नहीं है।
जी।
अब हम तीसरे वाक्य पर पहुंचते हैं जो हमारी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। अमरावती बहुत ही सुंदर है। अब आप पहला वाक्य देखेंगे, अमरावती बहुत ही सुंदर है। आपको पहली बार ये लगेगा कि हम शायद किसी महिला की बात कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है।
जी।
अब हम दूसरा वाक्य पढ़ते हैं जो इसी से कनेक्टेड है। वह जालाना से अमरावती गई। अब आपका पहले वाक्य को पढ़ने के समय जो परसेप्शन था, जो अर्थ था, आपने एक महिला से अर्थ लिया, लेकिन जब आप दूसरा वाक्य पढ़ते हैं तो आपने अपने पुराने परसेप्शन में, पुराने आइडिया में, पुराने समझ में परिवर्तन किया और अब आप ये समझ गए कि यहाँ अमरावती की कोई महिला नहीं है, बल्कि अमरावती एक जगह का नाम है जो महाराष्ट्र में है।
जी। जी। जगह। जी।
तो वह जालाना से अमरावती गई, यानी कि जालाना फिर से एक जालना एक प्लेस है, वहां से वो दूसरे प्लेस अमरावती गई।
हम्म हम्म।
इसका मतलब है पढ़ना में जब अर्थ की बात करते हैं तो वह संदर्भ से आता है और पढ़ने में संदर्भ सबसे महत्वपूर्ण है।
हम्म। जी मैम, लेकिन अक्सर बच्चों की, छोटे बच्चों की किताबों में देखा गया है कि चित्र काफ़ी सारे होते हैं, लेकिन वो भी तो कुछ समझते हैं उससे।
जी बिल्कुल। आ, मैंने अपनी बात में सबसे पहली बात यही कही थी कि चित्र पढ़ना भी दरअसल पढ़ना कहलाता है।
जी। हम्म।
और चित्र जब अलग अलग समाज सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य के बच्चे देखते हैं तो उसका एक अलग अलग अर्थ ही निकालते हैं। तो चित्र पढ़ना भी दरअसल पढ़ना है। तो आइए हम स्क्रीन पर एक और चित्र देखते हैं। ये देखिए, हम देख सकते हैं ये एक हाट का चित्र है और इसमें अलग अलग समाज सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य के बच्चे अलग अलग अर्थ लगाएंगे।
हम्म।
यहाँ आम बेचा बेच रहा एक व्यक्ति, एक आदमी जो है सारंगी बजा रहा है, एक छोटी सी बच्ची चूड़ियां पहन रही है, एक व्यक्ति है जो मिट्टी के बर्तन बना रहा है। तो इस चित्र के आसपास बहुत सारी कहानी गढ़ी जा सकती है, उसका अर्थ पूछा जा सकता है, इसमें हो क्या रहा है, या आपके आसपास भी ऐसा कुछ होता है, या आपके बाजार में क्या क्या दिखता है।
हम्म। जी।
तो जब बच्चा इस चित्र के आधार पर अपने हाट, अपने बाजार, अपने अनुभवों के बारे में बात करता है तो यह भी दरअसल एक पढ़ने की प्रक्रिया कहलाती है।
जी।
इसी के साथ आइए हम कुछ और चित्र देखते हैं।
ये देखिए स्क्रीन पर आप देख सकते हैं एक और चित्र है। ये उड़ीसा की पट्ट शैली में बनाया हुआ चित्र है। ये एक तालाब है, तालाब में बहुत सारे मेंढक हैं, केकड़े हैं, बतख हैं, कमल के फूल खिले हुए हैं और झमाझम बारिश हो रही है। ये दृश्य एक राजस्थान का व्यक्ति बच्चा देखता है तो अर्थ अलग होगा उसके लिए, और जब यही दृश्य एक मुंबई या भुवनेश्वर या उड़ीसा में रहने वाला या पश्चिम बंगाल में रहने वाला बच्चा देखता है तो एक अलग अर्थ निकलेगा, क्योंकि दोनों जगह ये जो भौगोलिक परिस्थितियां हैं वे बिल्कुल अलग हैं।
हम्म हम्म जी जी।
इसका अर्थ है कि चित्र पढ़ने में हमारा जो भूगोल है, समाज, हमारे संस्कृति के साथ साथ हमारा भूगोल भी बहुत मायने रखता है।
मायने रख
राजस्थान में जब बच्चा इस चित्र को देखेगा तो बहुत हर्ष होगा, उसे उल्लास होगा कि चलिए बारिश तो हो रही है। लेकिन जो बच्चे अतिवृष्टि वाले क्षेत्रों में रहते हैं उन्हें लगता है कि मेंढक बेचारे कितना परेशान हो गए होंगे, लेकिन राजस्थान में रहने वाला बच्चा बोलेगा देखो मेंढक कितने खुश हैं।
खुश।
तो इसलिए चित्र पढ़ना भी अपने आप में पढ़ना कहलाता है।
जी। आ, यहाँ पे मैं अगला प्रश्न लेना चाहूंगी। कमल झा जी का प्रश्न है।
जी।
उनका प्रश्न है, पढ़ना कैसे वर्णमाला एवं शब्दों की ध्वनियों से जुड़ा हुआ है?
जब हम पढ़ना की बात करते हैं तो वर्णमाला का परिचय ये सबसे कम महत्वपूर्ण बात है। हालांकि ये होता है कि वर्ण हम पहचान जाते हैं और जिसे हम कहते हैं अक्षर ध्वनि संबंध, यानी कि जब हम कोई किताब पढ़ते हैं या अपने आसपास कुछ लिखा हुआ देखते हैं, मान लीजिए कि हम बाजार गए और बाजार में हमने तरह तरह की चीजें देखी और एक छोटा बच्चा बाजार गया है, वह भी तरह तरह की चीजें देखता है।
हम्म
वो अंकल चिप्स देखता है, प्राइम्स देखता है, बिस्किट्स देखता है, चॉकलेट्स देखता है, उनके रैपर्स भी देखता है और वह अपने पसंद की चॉकलेट, अपनी पसंद का बिस्किट और अपनी पसंद की टॉफी पहचानता है।
जी।
हालांकि इनमें से वो किसी भी चॉकलेट, किसी भी टॉफी, किसी भी चिप्स का कोई भी शब्द नहीं जानता, कोई अक्षर नहीं जानता, लेकिन वह पहचानता है क्योंकि किसी एक खास तरह के चिप्स या चॉकलेट के साथ एक खास तरह की आवाज, और अगर वह आवाज लिखी हुई है उसके रैपर पर तो वह जो लिपि है वह भी उसके साथ मैच हो जाती है, यानी कि अक्षर आकृति ध्वनि संबंध बन जाता है।
जी। जी।
यहाँ से बच्चे धीरे धीरे अक्षरों की तरफ आकर्षित होते हैं और वे धीरे धीरे चित्रों के साथ साथ उनका नाम लेते हैं और अगर कहीं वह नाम लिखा हुआ है चित्र के बिना तो वे उसे पहचान जाते हैं। तो ये दरअसल हम ये निर्भर करता है कि हमारे आसपास कितना लिखित माहौल है और हम उस माहौल में बच्चों को कितना एक्सपोजर दे पाते हैं और उसके साथ बच्चों की कितनी भी जुड़ी हुई बातें कर पाते हैं।
हम्म जी।
इन्हीं के सवाल में दूसरा एक और सवाल आता है शब्दों के बारे में। तो जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो हमारा शब्द भंडार बहुत ज्यादा है। हम जब बोलते हैं तो हमारे पास अनगिनत शब्द हैं। अगर हम पहली क्लास के बच्चे की बात करें तो लगभग चार साढ़े चार हजार शब्दों का शब्द भंडार उसके पास होता है।
हम्म
तो जब हम पढ़ना शुरू करते हैं और आसपास की दुनिया को देखना शुरू करते हैं तो ये तमाम शब्द हमारे जहन में आते हैं और हम उसके बारे में बातचीत करते हैं। पढ़ने में जो एक सबसे महत्वपूर्ण कारक है वह है लिपि, यानी कि जिस बात को हम कह रहे हैं, अमरावती बहुत सुंदर है, अगर मान लीजिए हमने ये कहा, अब इस बात को कैसे लिखा जाता है वो लिपि हो गई।
हम्म जी
तो बच्चा अमरावती बहुत सुंदर है उसके बारे में दुनिया जहां की बात कर सकता है, लेकिन अमरावती बहुत सुंदर है लिखा हुआ वाक्य शायद उसे तब तक पढ़ना न आए जब तक उसके पास एक लिखित माहौल या पढ़ने का माहौल नहीं है।
जी।
तो शब्द भंडार उसके पास है, अंतर सिर्फ इतना है कि वह उस शब्द भंडार को जब लिखे हुए रूप में देखता है तो वह पहचान पाता है या नहीं। तो जैसे जैसे हम पढ़ते जाते हैं, पढ़ने का एक्सपोजर बढ़ता है और हम पढ़ने की संस्कृति में ढलते जाते हैं, वैसे वैसे हमारा शब्द भंडार और बढ़ता जाता है।
जी। जी।
तो इसलिए वर्णमाला उतने मायने नहीं रखती है जितना मायने रखता है अर्थ। आप अगर किसी एक चित्र से, किसी लिखित शब्दावली से, किसी एक संकेत से भी आ, अपना अर्थ निकाल लेते हैं तो वह ज्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे आ, आप अगर अक्सर देखें कि एग्जिट लिखा होता है तो आ, उसमें एक साइन होता है, तो आप ई एक्स I T नहीं पहचानते, लेकिन आप एग्जिट का साइन देख के कह देते कि यहाँ से जाना है।
हम्म जी।
तो इसी तरह से पढ़ने की प्रक्रिया हमारी प्रारंभ होती है।
जी मैम, शिक्षकों पर आते हूँ, आप खुद काफ़ी कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स कंडक्ट कर चुके हैं, शिक्षकों के संपर्क में रहते हैं, तो अगर आम शिक्षकों की बात की जाए तो वो पढ़ना को किस रूप में देख सकते हैं?
जी, आम शिक्षकों की जो राय है पढ़ना को लेकर, वो मेजॉरिटी जो है वो पढ़ने को अभी पूरी तरह से समझ नहीं पाई है, और वे समझ अगर समझ भी पाते हैं तो उसे क्लासरूम में एग्जीक्यूट करने में उन्हें दिक्कत आती है। और जब किसी एक नई संकल्पना को, एक नई विचारधारा को, नई परिप्रेक्ष्य को हम अपनी क्लास में लागू करते हैं तो दिक्कतें आती हैं।
जी।
और दिक्कत आने का मतलब ये नहीं कि हम हताश होकर बैठ जाएं और ये कहें कि ये पद्धति काम नहीं करती है, ऐसा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
NCERT का एक मथुरा पायलट प्रोजेक्ट चला था और वहां पर हमने इसी पद्धति से पढ़ने लिखने की बात की थी और वहां ये कारगर सिद्ध हुआ है।
जी।
आम शिक्षक की धारणा वही है कि पढ़ना सीखने के लिए जरूरी है कि वर्णमाला आ जाए बच्चे को, वह मात्राओं का ज्ञान हासिल कर ले, अक्षरों को जोड़ जोड़ कर पढ़े, पहले अक्षर पढ़े, फिर बिना मात्रा वाले शब्द पढ़े, फिर मात्रा वाले शब्द पढ़े, फिर वह दो अक्षर वाले शब्द पढ़े, फिर तीन अक्षर वाले शब्द, और फिर एक वाक्य पढ़े, और फिर इस तरह से पूरे पूरे वाक्य पढ़े।
जी।
लेकिन ये पद्धति काम नहीं करती है। वर्णमाला में इसलिए वह कारगर नहीं है क्योंकि वर्णों का अपना कोई अर्थ नहीं होता है।
नहीं है।
और हम हमेशा ये कहते आए हैं कि पढ़ना है समझना, जिस चीज से बच्चे अर्थ तक पहुंचे वह चीज सार्थक है, और हमें पढ़ना सीखने में सार्थक सामग्री ही काम करती है।
हम्म हम्म जी।
चाहे आप चित्र देखते हैं या फिर चित्रों के नीचे कुछ लिखा हुआ देखते हैं तो वह सामग्री ही काम करती है।
दूसरा, शिक्षकों के मन में एक और धारणा है कि बारह खड़ी का जब हम जितना ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करेंगे उन्हें मात्राएं आ जाएंगी, लेकिन बारह खड़ी भी अगर आप देखते हैं क का की की कु कु के कै को कौ, इसमें अपना कोई अर्थ है ही नहीं।
हम्म।
तो जो निरर्थक सामग्री है तो वह आपको अर्थ कैसे दे पाएगी। तो पढ़ना सीखने में या पढ़ना सीखने की प्रक्रिया में ना तो वर्णमाला काम आती है, अक्षरों का सीधे सीधे ज्ञान काम आता है, और ना ही बारह खड़ी काम आती है।
जी।
हाँ, आप पढ़ना सीखने की प्रक्रिया में दोनों का किसी अलग तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इनिशियल स्टेज पे जब आप पढ़ना सीखने की बात कर रहे हैं तो आपको एक सार्थक सामग्री से ही शुरुआत करनी होगी, और आप जितना मौखिक भाषा का इस्तेमाल करेंगे पढ़ना लिखना सीखने में उतना फायदा होगा हमें।
जी। अब मैम अक्सर ये शब्दों को जोड़ा जाता है, पढ़ कर समझना और एक होता है लिख कर समझना।
जी,
तो बच्चा तो लिख कर भी समझ रहा है, पढ़ने पे इतना जोर।
पढ़ने पर इसलिए जोर ज़्यादा है क्योंकि आ, हमारे आसपास जितना लिखित का माहौल है, हम समाचार पत्र पढ़ते हैं, आ, हम चिट्ठी पढ़ते हैं, हम अगर इंटरनेट की दुनिया देखें तो हम बहुत सारी फिल्में देखते हैं, सबटाइटलिंग होती है, विज्ञापन पढ़ते हैं, और इसके अलावा मेल आता है तो मेल पढ़ते हैं।
जी। जी।
हमें अब मोबाइल की दुनिया बहुत आजकल चल रही है और व्हाट्सएप व्हाट्सएप बहुत चल रहा है, तो हम टेक्स्ट मैसेज भेजते हैं, तब भी जब हम लिखते हैं तो भी तो हम पढ़ रहे हैं।
जी।
तो जब लिखने की प्रक्रिया है तो उसमें भी पढ़ना शामिल है।
हम्म। पढ़ना। जी।
इसलिए हम भाषा के चारों कुशलताएं, चाहे वह सुनना है या बोलना है या पढ़ना है लिखना है, हम इसमें कहीं कोई वाटर टाइट डिपार्टमेंट करके नहीं चलते, सेग्रीगेशन करके नहीं चलते हैं।
हम्म। जी।
चारों क्षमताएं आपस में जुड़ी हुई हैं और एक दूसरे को प्रभावित करती हैं, अंतर संबंधित हैं, लेकिन सभी कुशलताएं एक दूसरे को प्रभावित जरूर करती हैं। इस मायने में अगर आपका बोलना बहुत बेहतरीन है, और बोलना बेहतरीन तब होगा जब आपका सुनना बहुत अच्छा है, तो एक अच्छा वक्ता बनने के लिए एक अच्छा श्रोता बनना बहुत जरूरी है। ठीक इसी तरह से अगर आप पढ़ते हैं तो पढ़ने के साथ साथ आपके पास शब्दों का भंडार आया और आपने ये भी समझा कि किसी एक बात को कहने के लिए हम क्या लिख सकते हैं, क्या क्या लिख सकते हैं, ये समझ भी आप में डेवलप हुई।
हम्म। जी।
तो आप इसी समझ का इस्तेमाल जो पढ़ने के साथ आई है, जब आप खुद लिखेंगे तो आप उन शब्दों का और उस तरह के वाक्यों का या उस तरह की लिखित अभिव्यक्ति का इस्तेमाल करेंगे।
हम्म। हम्म।
इसलिए पढ़ना लिखना से जुड़ा हुआ है, और जब आप जैसे जैसे लिखते हैं तो आप साथ साथ पढ़ते भी जाते हैं, और जहां आपको लगता है कि नहीं ये शब्द कुछ ठीक सा नहीं लिखा तो आप उसे तुरंत बदलते हैं।
जी। हम्म।
तो सेल्फ करेक्शन का प्रोसेस लगातार जारी रहता है।
जी। यहाँ पे मैं दो व्यूअर्स का प्रश्न एक साथ लेना चाहूंगी। हम कैसे कह सकते हैं कि पढ़ना भारत के स्कूलों का बेस है? ये प्रश्न है निर्मला जी का। और दूसरा प्रश्न है रोहित जी का, वो जानना चाहते हैं बचपन में पढ़ना कैसे लाभदायक है बड़े होकर पढ़ना सीखने से।
आ, मुझे लगता है कि अगर हम पढ़ने को किसी भी प्रोसेस का, किसी भी चीज़ का बेस कहेंगे तो ये सवाल मेरे लिए बिल्कुल नया है।
जी।
दरअसल पढ़ना न केवल भारत के स्कूलों का बेस है, वो हम सब की ज़िंदगी, चाहे हम भारत में हैं चाहे हम भारत में नहीं हैं, वो हम सभी की ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है, क्योंकि हमारे आसपास एक लिखित माहौल फैला हुआ है।
जी।
तो अगर हम स्कूल नहीं भी जाते हैं, ठीक है, तो भी हम पढ़ने के प्रोसेस में ढल चुके हैं।
हम्म हम्म।
ठीक वैसे ही जैसे हम बोलते हैं, तो अगर हम इस बात पर गहराई से विचार करें कि हमने बोलना कैसे सीखा, यानी कि आप हिंदी में बोल रही हैं और मान लीजिए कि मैं तमिल में बोल रही हूँ या कोरकू में बोल रही हूँ, तो मैंने ये भाषा कैसे सीखी? तो दरअसल होता ये कि हमने ये भाषा सीखी नहीं है जो हमारी मातृभाषा है, ये हमने भाषा अर्जित की है। और अर्जन इसलिए संभव हो सका क्योंकि आप और हम अपनी अपनी भाषाओं के माहौल में लगातार रह रहे हैं।
जी।
हम लगातार भाषा को सुनते हैं और हम क्या सुनते हैं?
हम्म हम्म।
हम वर्णमाला नहीं सुनते, न आप क ख ग सुनती हैं और न मैं अ ब स सुनती हूँ। हाँ, आप और हम सभी एक सार्थक भाषा सुनते हैं। आप और हम जब भाषा सुनते हैं तो केवल ऐसा नहीं है उस पूरे प्रोसेस में कि हम पहले बिना मात्रा वाले शब्द सुनते हैं, फिर मात्रा वाले शब्द सुनते हैं, फिर एक वाक्य, फिर दो वाक्य, ऐसा भी नहीं है।
हम्म। जी।
हम एक पूरी बात सुनते हैं, उस पूरी बात में एक अर्थ है। और जब हम बहुत छोटे बच्चों के साथ बड़े व्यवहार करते हैं, भाषिक व्यवहार करते हैं, तो उन्हें जो कहना होता है वो कहते हैं। यहाँ बैठ जाओ, यहाँ से खड़े हो जाओ, या पानी पी लो, आओ चलो बाजार चलते हैं।
हम्म हम्म।
तो कभी भी माता पिता ये नहीं सोचते कि मेरा बच्चा दो साल का है तो इसके साथ मैं केवल वर्णों में बात करूं या हम बिना मात्रा वाले शब्दों का इस्तेमाल करें, ऐसा नहीं है।
जी।
भाषा अपने पूरे सार्थक रूप में हम इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए, और हम अपने आसपास तरह तरह के विज्ञापन भी देखते हैं, और जब हम बाजार जाते हैं तो हम पढ़ते हैं कि कौन सी चीज़ कितने दाम की है, आज अरहर की दाल का दाल का क्या दर, उसकी रेट चल रहा है उसका, अगर कहीं सेल लगी है तो कितनी सेल लगी है, या फिर आजकल विज्ञापनों में तरह तरह की दवाइयां भी आ रही हैं कि आज आप ये खाएंगे तो हृष्ट पुष्ट रहेंगे, लेकिन हम उसके इंग्रेडिएंट्स तो देख लें।
जी। जी।
तो पढ़ना दरअसल हमारे पूरे जीवन प्रक्रिया में व्याप्त है, इसलिए वह केवल स्कूलों का बेस नहीं है और न केवल वो भारत के स्कूलों का बेस है, बल्कि वह हम सभी की जिंदगी का एक अहम हिस्सा है।
हम्म हम्म हम्म। जिंदगी, राइट। हम्म हम्म।
और दूसरा सवाल आपका था,
दूसरा प्रश्न है कि बचपन में पढ़ना कैसे लाभदायक है बड़े होकर पढ़ना सीखने से?
अगर आप बोलना को दोबारा से बहुत गहराई से समझते हैं तो अगर आपके आसपास पढ़ने का माहौल है, पढ़ने लिखने का माहौल है, तो आप पढ़ने को भी वैसे ही अर्जित करेंगे जैसे आपने बोलना सीखा। तो अब हम ये सवाल तो नहीं कर सकते कि बचपन में बोलना सीखना कितना लाभदायक है बड़े होकर।
हम्म हम्म।
तो पढ़ने लिखने की प्रक्रिया जो है उसके बारे में जो बहुत ही संकीर्ण अवधारणाएं हैं अभी भी व्याप्त हैं।
जी। हम्म हम्म।
हमारी कोशिश है कि ये अवधारणाएं टूटें और हम नई अवधारणाओं को स्थापित कर सकें।
जी।
तो ये लगेगा कि पढ़ना बचपन में जब हम सीखते हैं पढ़ना, तो एक तो होता है टेक्स्ट ओरिएंटेड reading, यानी कि जैसा लिखा हुआ है वैसा बोलें और उसको समझने की कोशिश करें।
राइट, वैसे पढ़ हम्म
जैसे आप एक कहानी की किताब पढ़ते हैं, अब इस कहानी की किताब में अक्षर लिखे हुए हैं और आप उसे पढ़ते हैं और अर्थ समझते हैं।
जी।
लेकिन जैसा हमने कहा कि कहानी की किताब के अलावा बहुत सारा लिखित रूप हमारे आसपास मौजूद है, चाहे हम कोई टीवी चैनल देखते हैं या फिर हम अंक देखते हैं या हम कुछ भी लिखा हुआ या छपा हुआ या पोस्टर देखते हैं, चाहे चित्र है, तो ये सभी अपना एक अर्थ कन्वे करता है और हम उससे अपना एक अर्थ लेते हैं।
हम्म हम्म
तो पढ़ने की प्रक्रिया तो शुरू से हो जाती है, चाहे हम चाहें या ना चाहें।
हम्म जी।
जैसे ही हम एक भाषा के माहौल में आते हैं, हम भाषा का अर्जन करना शुरू कर देते हैं, सहज स्वाभाविक प्रक्रिया है।
हम्म
ठीक वैसे ही अगर पढ़ने लिखने का माहौल है तो वह भी अर्जित होती है और हमें पता भी नहीं चलता कि आप और हम कब किसी एक भाषा को पढ़ना सीख गए।
पढ़ना सीख रहे, राइट। मैम यहाँ पे एक अगला प्रश्न लेती हूँ, हिना चतुर्वेदी जी का प्रश्न है, पढ़ना सीखने के लिए कैसा क्लासरूम परफेक्ट होता है?
क्लासरूम में पढ़ने का कोना होना बहुत ज़रूरी है। तो आइए हम अपनी स्क्रीन पे इसके थोड़े से उदाहरण देखते हैं कि पढ़ने का कोना कैसा होना चाहिए। देखिए, ये है पढ़ने का कोना, एक क्लास लाइब्रेरी की तरह आपको नजर आएगा। यहाँ पर बहुत सारी किताबें हैं जो बच्चों के आई लेवल के हिसाब से हैं। यहाँ पर बहुत सारा बाल साहित्य भी है, बाल पत्रिकाएं भी यहाँ रखी हुई हैं।
हम्म
तो हम स्क्रीन पर देख सकते हैं कि पढ़ने का कोना कैसा है।
जी।
तो सबसे पहली और ज़रूरी शर्त है पढ़ना सीखने के लिए कि पढ़ने के लिए रोचक और अप्रोप्रिएट मटेरियल हमारे पास अवेलेबल हो।
हम्म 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 जी मैम, आपने आई लेवल की बात की, उसका कुछ कारण है?
जी, जब हम बच्चे के आई लेवल पर कोई भी सामान रखा होता है तो उसकी पहुंच के भीतर है, अगर वो उसके आई लेवल से बहुत ऊपर है तो वो पढ़ नहीं पाएगा।
जी। जी।
तो एक तो ये है कि अगर हम हमारे पास एक बहुत ही मज़ेदार पोस्टर है और वो पोस्टर बच्चे के आई लेवल के हिसाब से नहीं है तो उसे पढ़ने में दिक्कत होगी, तो पढ़ना वो उसमें अरुचि उत्पन्न होगी।
ओके। हम्म हम्म हम्म
लेकिन ऐसे ही हमारे आई लेवल के कांटेक्ट में कोई भी लिखित सामग्री आती है और हमें सहूलियत होती है उसे देखने में, पढ़ने में, तो हम उसमें इंटरेस्ट लेते हैं। इसलिए आई लेवल पर होना बहुत ज़रूरी है।
Okay, yes ma'am.
हम वापस अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें कुछ कहानी की किताबें हैं, जैसे आम की कहानी, रूसी और पूसी और बरखा सीरीज है। NCERT ने बच्चों के पढ़ना लिखना सीखने के लिए एक सीरीज डेवलप की है जिसका नाम है बरखा। हमारी वेबसाइट पे भी अवेलेबल है और इसमें चालीस किताबें हैं।
हम्म
तो इस तरह का बाल साहित्य आप देख सकते हैं। फिर की बच्चों की क्लास वन टू के लिए एक बाल पत्रिका है और यह भी हमारे पढ़ना को कोना में शामिल रहती है।
जी।
इसमें लगातार बच्चे भी अपनी कहानियां, कविताएं देते हैं, उनके चित्र हम पब्लिश करते हैं और बड़े भी लिखते हैं।
हम्म
और एक बहुत जल्दी एक अगला इशू आने वाला है जिसमें बच्चों की ही रचनाएं हैं, केवल बच्चों की रचनाएं हैं और जिसमें बड़े इलस्ट्रेटर्स ने ड्राइंग्स बनाई हैं।
जी।
तो ये एक बहुत मज़ेदार अनुभव रहेगा।
जी।
फिरकी के साथ हम देख सकते हैं पोस्टर्स हैं हमारे पास कुछ पोस्टर्स हमने कई तरह के डेवलप किए हैं, इंग्लिश में है, हिंदी में है, ऐसे पोस्टर्स हैं जिसमें टेक्स्ट है, ऐसे पोस्टर हैं जिसमें टेक्स्ट नहीं है।
हम्म। जी।
तो इस तरह की पोस्टर्स भी हमारे पास शामिल हैं। तो कुल मिलाकर हमारे पास इस तरह की सामग्री रहती है।
जी।
और हम साथ में ही कुछ और कहानियों की किताबें भी देख सकते हैं अगर हम बाल साहित्य की बात करते हैं।
जी।
जैसे हमारे पास एक और कहानी है बिल्ली के बच्चे। ये दरअसल एक बड़ी किताब है हमारे पास, इसे हम देख सकते हैं, बिल्ली के बच्चे है।
जी। हम्म।
ये एक पोस्टर है चकई के चकदुम, ये एक पोस्टर है चिरैया,
जी। हम्म।
ये है ए चूहे, ये कविता का पोस्टर है। तो हम ये पोस्टर्स भी देख सकते हैं।
जी।
और बहुत सारी हमारे पास और किताबें भी शामिल हैं, जैसे ये हमारे पास है माला की चांदी की पायल।
जी।
ऐसी बहुत सारी किताबें हमारे पास उपलब्ध हैं। और इसके अलावा NCERT लगातार बाल साहित्य की समीक्षा करता है और समीक्षा करने के उपरांत जो किताबें सेलेक्ट होती हैं उसकी सूची हमारी साइट पे अवेलेबल है।
हम्म। हम्म।
तो कक्षा में पढ़ने लिखने का माहौल इस तरह से हम एक बना सकते हैं।
जी।
इसके अलावा एक और ख़ास बात है जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाहूँगी, जब हम किताबों का चयन करते हैं या बाल साहित्य का चयन करते हैं तो कभी ये ना सोचे कि बहुत सरल भाषा में हो कहानी, बहुत कंट्रोल लैंग्वेज इस्तेमाल ना हो, क्योंकि फिर एक कहानी का तत्व खो जाता है।
हम्म। जी।
एक सहज रूप से जो कहानी कही गई है और कहानी लिखी गई है उसे इस्तेमाल करें, क्योंकि निर्भर करता है टीचर पर और बच्चों पर भी कि वे किसी भी कहानी के साथ टीचर क्या ट्रीटमेंट करती है क्लास में, बच्चों को किस तरह से एंगेज करती है क्लास में, और बच्चे कहानी को किस तरह से पढ़ते हैं, उसका पढ़ने का मजा लेते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो इसलिए हमारे पास हमारी क्लास में पढ़ने लिखने का माहौल होना चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है नाम चार्ट, नेम चार्ट ज़रूरी है। आपकी क्लास में जितने भी बच्चे हैं सब बच्चों के नाम आप एक चार्ट पर लिखकर उसे क्लास में परमानेंटली लगा दीजिए।
हम्म।
बच्चे कुछ और पढ़ना जाने ना जाने, यकीन मानिए बच्चे अपना नाम पढ़ना जानते हैं, क्योंकि भाषा अस्मिता का भी सवाल है। तो वे अपना नाम पढ़ना जानते हैं, फिर उनका जो बेस्ट फ्रेंड होगा उसका नाम पढ़ना जानते होंगे और वे खोज लेंगे कि उसका नाम है कहाँ।
हम्म। जी।
तो टीचर आ, कह सकती है बच्चों से कि बच्चे रोज अपनी अटेंडेंस उस अपने नाम चार्ट पर लगाएंगे, तो इस बहाने बच्चे रोज पढ़ेंगे और उसके आगे अपनी अटेंडेंस लगाएंगे।
राइट।
और जब लिखने का प्रोसेस शुरू होगा और बच्चे को कोई शब्द लिखना नहीं आ रहा तो टीचर कहेगी अच्छा इसमें बताओ आवाज़ कौन सी है, अच्छा ये आवाज़ तो उसके नाम में भी है, उसका नाम कहाँ है, तो बच्चे तुरंत नाम चार्ट पे देखते हैं और उसका नाम देखते हैं, फिर मात्रा देखते हैं और फिर लिखने की कोशिश करते हैं।
हम्म। बिल्कुल। मैम, आपने सामग्री की बात की तो आपने एक वीडियो भी प्रिपेयर किया है, तो अगर आप हमें दिखा पाएं।
जी जी ज़रूर।
ये कक्षा का वीडियो है।
जी।
आपके इर्द गिर्द ही बैठे हों, जिससे हर एक बच्चे को किताब आसानी से नजर आए।
नहीं, खिड़की पे लगा था।
हम्म, खिड़की पे था। ओ, उन्होंने एक चूहा देखा और वे उसके पीछे भागे। अब आगे क्या होगा?
आते में घुस जाएंगे।
क्या बिल्ली पकड़ लेगी चूहे को?
नहीं,
नहीं, देखते हैं।
अभी लोग आते आते करने
हाँ,
यह बेहद ज़रूरी है कि अध्यापक ने अपनी पूर्व तैयारी बहुत अच्छे से की हो, उन्हें कहानी याद हो और यह भी सोचा हो कि बच्चों से कहानी के किस मोड़ पर रोककर चर्चा करनी है, कोई विवरण देना है या प्रश्न पूछना है।
अब आगे क्या होगा?
और
तीनों सफेद हो जाएंगी।
तीनों, एक भूरी हो जाएगी, एक काली हो जाएगी, एक सफेद। पानी में डाल
तो चलो एक एक करके सोचते हैं। काली तीन बिल्लियां हैं ना हमारे पास, काली बिल्ली कैसी हो जाएगी?
सफेद।
सफेद। और भूरी बिल्ली?
सफेद।
हर कहानी की किताब अपने साथ कुछ नए मौके लेकर आती है। ज़रूरी यह है कि हमारा कहानी
बहुत ही बेहतरीन वीडियो मैम, लेकिन अगर आप हमें समझा पाए कि आप इस वीडियो के थ्रू क्या समझाना चाह रहे हैं।
इस वीडियो के थ्रू हम ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि एक किताब का इस्तेमाल एक टीचर बहुत ही रोचक तरीके से और पढ़ना लिखना सीखना सिखाने के लिए इसके लिए वो कैसे कर सकती है।
जी जी।
आपने देखा होगा कि टीचर ने सबसे पहले किताब का इस्तेमाल किया और उन्होंने आवरण पृष्ठ दिखाया और छुपा लिया।
हम्म।
तो यानी कि हम जब बच्चों को कोई भी किताब दिखाते हैं तो हम पहले उनसे पूछते हैं कि अच्छा बताओ इसमें आपको क्या दिख रहा है और क्या होगा कहानी में।
जी।
तो टीचर का काम सिर्फ एक माहौल बनाना है और बच्चों को एनकरेज करना है कि वे जो समझ रहे हैं इससे उसके बारे में बताएं। तो बच्चे अनुमान लगाते हैं और पढ़ना सीखने में अनुमान बहुत एक कामयाब तरीका है।
जी।
जब तक हम अनुमान नहीं लगाएंगे तो शायद लगता है कि हम उतना सहजता के साथ पढ़ना लिखना नहीं सीखेंगे।
हम्म।
और इस अनुमान लगाने में कई चीजें काम करती हैं।
जी।
एक आपका अनुभव काम करता है। मान लीजिए कि आपने बहुत सारी कहानियां सुनी हैं और आप एक वाक्य सुनते हैं, एक दिन की बात है, मोहन घर जा रहा था, अचानक जोरों की बारिश आई।
हम्म। जी।
अब इसके बाद आप क्या सोचेंगे, अगला वाक्य क्या होगा? मोहन डर गया। क्योंकि ये हमारे अनुभव का हिस्सा है और ये अनुभव है जब हम कहानियां सुनते हैं। तो जब टीचर किसी एक पृष्ठ को दिखाकर उस पर बच्चों से बातचीत कर रही है तो उनका मतलब है कि बच्चे उस बिल्ली के बच्चों को देखकर वो अक्सर क्या देखते हैं, आ, क्या सोचते हैं उनके बारे में और बिल्ली के बच्चे क्या करेंगे, तो बच्चे अनुमान लगाते हैं और टीचर वो क्लाइमेक्स बना के रखती है, वो सस्पेंस बना के रखती है ताकि बच्चे इस बात के लिए उत्सुक हों कि अब कहानी में क्या होगा।
हम्म। जी।
तो टीचर पन्ना पलटती है। तो बहुत सारे बच्चे देखते हैं कि उन्होंने जो सोचा था, उन्होंने जो कहा था वह सही निकला या नहीं। और जब ये लगता है कि हमने जो सोचा, हमने जो कहा वो सही है, तो इससे बच्चे और एनकरेज होते हैं कि हम कहानी की किताबें पढ़ेंगे।
जी।
तो टीचर ने बच्चों के साथ उस किताब पर बातचीत की, उनके अनुभव पूछे, अच्छा बताओ अब क्या होगा, वो कैसे जाएगा।
हम्म।
तो ये लगातार सस्पेंस बनाकर हम एक कहानी को कहते हैं।
जी।
तो टीचर जब बच्चों के साथ मिलकर, बच्चों के बीच में बैठकर एक कहानी कहती है तो बच्चे दो तरफा काम कर रहे हैं। पहला, वे कहानी को सुन रहे हैं, अपनी कहानी बता रहे हैं, साथ साथ ध्वनि आकृति संबंध भी बन रहा है।
हम्म। जी।
अगर लिखा हुआ है बिल्ली के बच्चे, तो टीचर जब ये कहती है बिल्ली के बच्चे और बच्चे लिखा हुआ देखते हैं बिल्ली के बच्चे, तो बिल्ली जो आवाज सुनी और जो बिल्ली लिखा हुआ है उसके बीच में वो कनेक्शन बिठाते हैं।
हम्म।
फिर के जो आवाज सुनी और जो के लिखा हुआ है उसके बीच में कनेक्शन करता है। इस तरह से बच्चे के बीच में है। तो भाषा जो हम सुन रहे हैं, ध्वनियां जो हम सुन रहे हैं, वह ध्वनि लिखी हुई कैसी दिखती है, इसके बीच में लगातार संबंध बनता है।
हम्म हम्म।
तो इसलिए टीचर जब बच्चों को कहानियों की किताबें पढ़कर सुनाती हैं और साथ में दिखाती भी हैं और उंगली रखकर पढ़ती हैं, तो वे ध्वनि आकृति संबंध लगातार बना रही हैं।
जी। हम्म।
और ये संबंध जितना बेहतर होगा, इसमें जितनी कुशलता आपकी हासिल होगी, आप उतने ही अच्छे पाठक बन पाएंगे, उतने ही जर्क्स आपके कम लगेंगे, यानी कि अटकना उतना ही कम होगा आपका।
बेहतर हो। हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी। तो मैम यहाँ पे एक और प्रश्न लेती हूँ, खैर हमारे पास समय थोड़ा सा कम है। प्रियंका दुबे जी का प्रश्न है जो कि एक टीचर हैं। शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रमों में किस तरह की बातें सिखाई जाएं ताकि सही पढ़ने की कला को वे आगे बढ़ा पाएं?
सबसे पहला और ज़रूरी काम है कि पढ़ना के बारे में जो स्पष्ट अवधारणा है वह बनना बहुत ज़रूरी है।
जी।
आप पढ़ना की बात कर सकते हैं कि पढ़ना क्या है, और इसमें सबसे ज़रूरी है कि पहले हम टीचर से पूछें वे अपनी क्लास में पढ़ना सीखने की प्रक्रिया को कैसे शुरू करते हैं, ताकि ये समझ में आ सके कि वे पढ़ना को क्या समझते हैं।
हम्म। जी।
फिर उनके जो खुद के अनुभव हैं, उन्होंने जैसे पढ़ना सीखा, हम उन अनुभवों पे बात करते हैं। और फिर धीरे धीरे हम पढ़ना क्या है, फिर हम कहानियों की किताबें अपने सेशंस में ले जाते हैं और कहते हैं कि अच्छा बताओ आपको कौन सी कहानी की किताब बेहतरीन लगी है।
जी।
हम बाल साहित्य, बाल साहित्य के चयन की प्रक्रिया, बाल साहित्य का इस्तेमाल पढ़ने में, और फिर हम साथ में कहते हैं प्रिंट रिच एनवायरनमेंट कैसा होता है, पोस्टर का इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं।
जी।
तो यहाँ पर मौखिक और लिखित भाषा लगातार चलती है। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि हम भाषाई कुशलताओं में किस तरह का कोई अंतर लेकर नहीं चलते हैं, तो इसलिए जब हम पढ़ना की बात करें तो मौखिक भाषा, ओरल लैंग्वेज है, ओरल लिटरेसी साथ साथ शामिल रहेगी।
जी। जी।
तो इस तरह की हम बात करते हैं और आकलन का भी प्रोसेस लगातार चलता है कि आप बच्चों के पढ़ना सीखने का आकलन कैसे करेंगे।
जी।
किसी किताब का पन्ना पलटना, ये भी पढ़ना में शामिल है।
हम्म। जी। तो आज हमने जाना कि पढ़ना क्या है और उसके महत्व के बारे में भी जाना, और इन सारी जानकारी के लिए डॉक्टर उषा आपका धन्यवाद।
कल हम बात करेंगे एसिड्स एंड बेसिस पर। तो अगर आपके कुछ प्रश्न हो, कुछ सुझाव हो, तो आप हमसे हमारे टोल फ्री नंबर या फिर ईमेल आईडी के द्वारा संपर्क कर सकते हैं, या फिर आप अपने प्रश्न हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी भेज सकते हैं जो आपके स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। व्हाट्सएप नंबर है आठ शून्य सात छः सात पाँच चार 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 छः, eight zero seven six seven five triple four six. और इसी के साथ मैं आप सबसे विदा लेती हूँ। तब तक देखते रहिए किशोर मंच।